नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Prime Tv, मैं कीर्ति हाजिर हूं लेकर एक नई चर्चा का विषय। हालांकि Ripped Jeans पर जिस तरह से बवाल मचा हुआ है तो उस पर चर्चा करनी तो बनती है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत इन दिनों अपने एक बयान को लेकर काफी चर्चा में है। उन्होंने आजकल के युवाओं के पहनावे को लेकर बयान दिया है, जिस पर बहुत से लोग अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। वहीं इस बयान के बाद सोशल मीडिया पर एक बड़ी बहस छिड़ गई है। इतना ही नहीं, तीरथ सिंह रावत के बयान के विरोध में सोशल मीडिया पर एक नया हैशटैग चल रहा है, जिसका नाम है हैशटैग Ripped Jeans ट्विटर। इसके बाद तो नेताओं से लेकर कई फिल्मी सितारे भी तीरथ सिंह रावत के इस बयान पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। चर्चा का आगाज करूंगी, लेकिन उससे पहले देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत द्वारा महिलाओं के पहनावे को लेकर जो बयान दिया गया है, उस पर विवाद बढ़ गया है। सोशल मीडिया पर इस बयान पर बहस छिड़ गई है, तो वहीं राजनीतिक प्रतिक्रियाओं का भी अंबार लग गया है। दरअसल उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत का महिलाओं को लेकर दिया गया एक बयान काफी चर्चा में है। कहा कि महिलाएं आज फटी जीन्स पहन रही हैं, ऐसे में बच्चे क्या संस्कार सीखेंगे। उन्होंने बताया कि मैं एक दिन हवाई जहाज से जयपुर से आ रहा था, मेरे बगल में एक बहन जी बैठी थी। मैंने उनकी तरफ देखा, नीचे बूट थे, जब और ऊपर देखा तो जीन्स घुटने से फटी हुई थी। दो बच्चे उनके साथ में थे। महिला एनजीओ चलाती हैं, समाज के बीच जाती हैं, क्या संस्कार दोगे?
आज मैं जब बैठा तो मेरे पड़ोस में बगल में एक बहन जी बैठी थी और बहन जी बैठी थी तो बातचीत हुई, स्वाभाविक के बगल में बैठी हैं, लेकिन मैं जब उनकी तरफ देखा तो नीचे गमबूट थे, जब और ऊपर देखा तो घुटने फटे थे, हाथ देखे तो कई कड़े थे, लेकिन जब ये घुटने देखे बच्चे दो साथ में उनके थे। मैं कहा बहन जी कहाँ जाना है? दिल्ली जाना है। हस्बैंड कहाँ है? जेएनयू में प्रोफेसर हैं। तो मैं क्या करती हूँ? मैं एक एनजीओ चलाती हूँ। एनजीओ चलाती हैं, घुटने फटे दिखते हैं, समाज के बीच में जाती हूँ, बच्चे साथ में हैं, क्या संस्कार दोगे?
तीरथ सिंह रावत के इस बयान के बाद तृणमूल कांग्रेस की सांसद महुआ मोइत्रा ने तीरथ सिंह रावत के बयान पर तीखा हमला बोला है। टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा ने ट्विटर पर लिखा कि उत्तराखंड सीएम कहते हैं, जब नीचे देखा तो गमबूट थे और ऊपर देखा तो फटी जीन्स, एनजीओ चलाती हो और घुटने फटे दिखते हैं। सीएम साहब, जब आपको देखा तो ऊपर नीचे आगे पीछे हमें सिर्फ बेशर्म बेहुदा आदमी दिखता है। टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा ने आगे लिखा कि राज चलाते हो और दिमाग फटे दिखते हैं। आपको बता दें कि न सिर्फ महुआ मोइत्रा बल्कि कई राजनीतिक दलों के नेताओं की ओर से तीरथ सिंह रावत के बयान की निंदा की गई है। कांग्रेस पार्टी के द्वारा भी लगातार सोशल मीडिया पर तीरथ सिंह रावत के बयान की आलोचना की जा रही है। शिवसेना सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने भी तीरथ सिंह रावत के बयान पर टिप्पणी की। प्रियंका चतुर्वेदी ने लिखा कि देश की संस्कृति और संस्कार पर उन आदमियों से फर्क पड़ता है जो महिलाओं और उनके कपड़ों को जज करते हैं। सोच बदलो मुख्यमंत्री जी, तभी देश बदलेगा। सीएम के इस बयान पर न सिर्फ नेता बल्कि कई फिल्मी सितारे भी अपनी प्रतिक्रियाएं सोशल मीडिया पर साझा कर रहे हैं। इसी कड़ी में सोना मोहापात्रा ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर अपनी दो तस्वीरें साझा की हैं। इन तस्वीरों में वह ब्लैक रिप्ड टॉप पहनी दिखाई दे रही हैं। इन तस्वीरों को साझा करते हुए सोना मोहापात्रा ने अपने ट्वीट में लिखा, मैं नमी के कारण जीन्स नहीं पहनती हूँ और यहाँ गर्मी है, लेकिन मैं अपने रिप्ड टी शर्ट और संस्कारी घुटना दिखाने के साथ खुश हूँ। जो लड़कियां Ripped Jeans पहनती हैं उन्हें भारत में किसी की अनुमति की जरूरत नहीं है। हम गौरवशाली कोरकाड़ खजुराहो मोढेरा थिरुयम विरूपाक्ष की भूमि है। सोशल मीडिया पर सोना मोहापात्रा का यह ट्वीट तेजी से वायरल हो रहा है। गायिका के फैंस और तमाम सोशल मीडिया उनके ट्वीट पर अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। गौरतलब है कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने हाल ही में देहरादून में एक वर्कशॉप के दौरान कहा, आजकल युवा फटी जीन्स यानी कि Ripped Jeans पहनकर चल रहे हैं। क्या यह सब सही है? यह कैसे संस्कार हैं? फटे कपड़े पहनना शान बन चुका है। अब फटी जीन्स पहनकर युवक युवतियां फर्क महसूस करते हैं। वहीं एक्ट्रेस गुल पनाग ने भी मुख्यमंत्री पर तंज कसा है। इस दौरान उन्होंने महिलाओं के Ripped Jeans पहनने पर अपने विचार व्यक्त करते हुए कहा था, आजकल महिलाएँ फटी जीन्स पहनकर चल रही हैं, क्या ये सब सही है? ये कैसे संस्कार हैं? बच्चों में कैसे संस्कार आते हैं, ये अभिभावकों पर निर्भर करता है। गुलपनाग ने दो ट्वीट किए। पहले ट्वीट में उन्होंने लिखा, Ripped Jeans निकाल लो। वहीं अपने दूसरे ट्वीट में उन्होंने अपनी और अपनी बेटी की एक तस्वीर शेयर की। इस तस्वीर में गुलपनाग और उनकी बेटी ने Ripped Jeans पहनी है। इस तस्वीर में उन्होंने और उनकी बेटी ने पीले रंग की टी शर्ट पहनी हुई है। गुलपनाग के इस ट्वीट पर काफी लोग कमेंट कर रहे हैं। एक यूजर ने लिखा, ये काफी कंफर्टेबल होती है। इस पर गुलपनाग ने प्रतिक्रिया दी, ये 11 साल पुरानी जीन्स है, इसलिए खराब हो गई है। नहीं नहीं, फट गई। गुलपनाग के साथ कई महिला यूजर्स Ripped Jeans में अपनी तस्वीरें ट्विटर पर शेयर कर रही हैं। ट्विटर पर आज सुबह से hashtag ripped jeans Twitter trend कर रहा है। Output desk, prime TV.
तो इस पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ सोशल वर्कर, साथ ही साथ महिला शक्ति को आज हमने पैनलिस्ट के तौर पर बुलाया हुआ है, ताकि Ripped Jeans के बारे में जो तीरथ सिंह ने प्रतिक्रिया दी है उस पर हम भी थोड़ा जान सके कि क्या Ripped Jeans या हमारे कपड़े हमारे संस्कार और संस्कृति को दर्शाते हैं। तो इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ कस्तूरी सिंह मौजूद है, साथ ही नंदिनी प्रियदर्शनी भी हमारे साथ मौजूद है। तो नंदिनी जी, सबसे पहला सवाल मैं आपसे करना चाहती हूँ, क्या हमारा लिबास हमारी संस्कृति और हमारे संस्कार को दर्शाता है? क्या आपको लगता है कि जिस तरह से तीरथ सिंह ने एक एक डिटेल्स उन्होंने पूरे अपने भाषण के दौरान अपने बयानों में उन्होंने बताया कि किस तरह से उस महिला ने क्या क्या पहना हुआ था, कैसी मानसिकता है, क्या लगता है आपको?
जी देखिए, मेरा ख़्याल ये है कि अ, किसी का कपड़ा या किसी का पहनावा उसके कल्चर को बिल्कुल भी रिप्रेज़ेंट नहीं करता। और अ, कहीं न कहीं मुझे लगता है कि अ, जो हमारे ऑनरेबल सीएम हैं अ, उन्होंने इस तरह का स्टेटमेंट दिया है तो ये पूरी तरह से एक इर्रिस्पॉन्सिबल मिसोजिनिस्ट स्टेटमेंट है। अ, वो फॉर्मर एजुकेशन मिनिस्टर भी रह चुके हैं and I am completely shocked. ये पूरी तरह से शॉकिंग है क्योंकि उन्होंने उस मंच से देखिए महिलाओं के एजुकेशन के बारे में बात नहीं की, महिलाओं के न्यूट्रिशन यानी महिलाओं के पोषण के बारे में बात नहीं की, उन्होंने विमेन एम्पावरमेंट के बारे में बात नहीं की, उन्होंने महिला सुरक्षा को किस तरह से सुदृढ़ बनाना है, इन सब मुद्दों पे उन्होंने बात नहीं की। उन्होंने अ, महिलाओं का जो पहनावा है, जो Ripped Jeans है, उसके बारे में चर्चा करना मुनासिब सम, समझा। तो जाहिर सी बात है कि देखिए ये पूरी तरह से एक पेट्रियार्कल माइंड माइंडसेट है, पूरी तरह से एक रूढ़िवादी मानसिकता है और मैं तो ये भी कहूँगी कि ये उनकी अशिक्षा को दर्शाता है। ये एक प्रकार का कूपमंडुक मेंटालिटी मुझे लगता है जिसको हम कहेंगे जो अशिक्षा को दर्शाता है। और साथ ही साथ देखिए उन्होंने संस्कारों की बात कही है, तो किस तरह से उन्होंने विवरण दिया है कि नीचे से उन्होंने उसको ऊपर देखा, फिर उसके घुटने देखे, फिर देखा कि वो एक माँ है। तो आ, मुझे लगता है कि पहली बात तो महिलाओं को वो संस्कार ना सिखाएं, पहले अपनी सोच को बदलें, अपने संस्कारों को वो सही करें। और साथ ही साथ मैं एक उनसे गुजारिश करूंगी कि जाके हमारा जो संविधान है, देखिए हम डेमोक्रेसी में रहते हैं और आ, आ, हम कॉन्स्टिट्यूशन से जितने भी हमारे जो राइट्स हैं वो डिराइव करते हैं, तो सबसे पहले वो जाके संविधान को पढ़ें और अगर संविधान पूरा नहीं पढ़ पाए तो कम से कम आर्टिकल 21, आर्टिकल 14, आर्टिकल 15 इसके बारे में ज़रूर वो कुछ पढ़ लें, ताकि उनको ये पता चल सके कि हमारा संविधान हमेशा से समानता की बात करता है, इक्वालिटी की बात करता है, महिलाओं की समानता का बात कर समानता के बारे में बात करता है, साथ ही साथ सोशल फ्रीडम के बारे में बात करता है, एक दूसरे की चॉइसेस को रिस्पेक्ट करने की बात करता है।
बिल्कुल।
तो ये सारी जो बातें हैं मुझे लगता है कि एक पढ़े लिखे इंसान को और स्पेशली एक ऑनरेबल सीएम को पता होनी चाहिए। और इस तरह की जो बातें हैं वो सिर्फ और सिर्फ आ, आ, मुझे लगता है कि जागरूकता की कमी और जैसा कि मैंने कहा कि एक कूप मंडुक मेंटालिटी से जनरेट होता है जिसको पूरी तरह से बदलने की ज़रूरत है। आ, मुझे लगता है कि आ, उनको अपनी सोच बदलनी चाहिए।
बिल्कुल नंदिनी जी, आपने कहा कि हमारे अधिकारों की बात तो की जाती है, लेकिन उस पर किस तरह की जब इस तरह से सीएम कोई, जब आप इतने बड़े पद पर होते हो, आप एक चेहरा होते हो और आप जब इस तरह की बयानबाजी करते हो तो कहीं ना कहीं सवाल खड़े होने लाजमी है। कस्तूरी जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी, आपको क्या लगता है, क्या इस तरह की बयानबाजी करना सही है? क्या कपड़ों से आप एक महिला को जज करते हो कि उसकी मानसिकता, उसके संस्कार, उसकी संस्कृति क्या है? और तो और आप यहां तक कह देते हैं कि क्या वो बच्चों को अपने क्या सीख देंगे जब उन्होंने Ripped Jeans पहनी हुई है तो?
अ, बिल्कुल सही बात आपने यहाँ पे कही। देखिए, दो चीज़ें यहाँ पर मैं खुद से भी रिलेट कर सकती हूँ, क्योंकि मैं खुद अपना एनजीओ रन करती हूँ और बहुत सारे लोगों को आज कुछ ऐसी चीज़ें सिखा रही हूँ जो उनके कौशल को निकालते हैं और वो उसको आगे चल के अपने रोज़गार के तौर पर काम करते हैं। दूसरी चीज़ कि मैं खुद दो बच्चों की माँ हूँ, तो मुझे ये पता है कि मुझे अपने बेटे और बेटी दोनों को क्या सिखाना है। दूसरी चीज़, अगर मैं खुद इस तरीके के कपड़े पहन के कभी जाती हूँ, अपने स्टाफ को रिप्रेजेंट करती हूँ जहाँ पर वो काम करते हैं, तो मुझे नहीं लगता है कि उसमें कोई बुराई है। दूसरी चीज़, अब अगर मैं वेस्टर्न्स पहनती हूँ, मैं कुछ अलग तरीके की जीन्स पहनती हूँ, तो ये बात कहाँ से इस चीज़ को जो है क्लियर करती है या इस चीज़ को दर्शाती है कि मैं अपने बच्चों को अच्छे संस्कार नहीं दे सकती। सबसे पहली बात तो यहाँ पर बात कुछ अच्छा या बुरा सिखाने की नहीं है, बात जो बात हम कर रहे हैं ना, वो सोच की बात है। अगर शुरू से ही हम अपने बच्चों में ये चीज़ डाल देंगे कि लड़कियां ये नहीं पहन सकती, लड़के वो कर सकते हैं, लड़कियों को ऐसे कपड़े पहनने चाहिए, लड़कियों को पूरी सिली जीन्स पहननी चाहिए, या उनको टी शर्ट्स जो हैं प्रॉपर ऐसी पहननी चाहिए जो सामने वाला देख करके हमें बताता है।
बिल्कुल।
इस चीज़ की फ्रीडम उन्हें होनी चाहिए कि वो क्या पहनते हैं और वो किसमें कंफर्टेबल हैं। और बात जब संस्कारों की आती है तो ये बात बिल्कुल साफ तौर पे मैं कहना चाहूँगी कि ये कपड़े जज नहीं करते हैं कि हम अपने बच्चों को क्या संस्कार देते हैं।
बिल्कुल, कस्तूरी जी, आप एनजीओ चलाती हैं जैसा कि आपने कहा, तो क्या आपको उस एनजीओ में जाने के लिए या जब आप लोगों से संपर्क करने के लिए जाती हैं तो क्या आप पहले अपने पहनावे क्यों देखती हैं कि मैंने आज Ripped Jeans तो नहीं पहनी है, मुझे सूट पहन के जाना ही अनिवार्य है तभी मैं जा सकती हूँ, मैं सोशल वर्क कर सकती हूँ?
देखिए, यहाँ पर एक चीज़ बहुत साफ तौर पे कहना चाहूँगी कि जब हम, अब मुझे सुबह निकलना पड़ता है अपने घर से उन लोगों से मिलने के लिए या अपने ऑफिस जाने के लिए जहाँ पे मैंने अपना सेटअप कर रखा है, तो कई बार ऐसा होता है कि कभी कोई विजिट होती है या कोई आ रहा होता है हमारे यहाँ, तो हमारे पास इतना भी टाइम नहीं होता है कि हम कपड़े चेंज करें। कई बार तो ऐसा होता है कि मुझे कपड़े रख के वहाँ जाने पड़ते हैं, प्रॉपर हमने वहाँ पर अपना सेटअप किया है, लेकिन ये चीज़ मैटर नहीं कर सकती कि मुझे साड़ी पहन के लोगों को रिप्रेजेंट करना है कि मैं क्या कर रही हूँ क्या नहीं कर रही हूँ, जीन्स पहन के करना है, वो कंप्लीटली मेरे ऊपर है। और देखिए, काम दिखना चाहिए कि आप क्या काम कर रहे हो, किस तरीके से अपने बच्चे की परवरिश कर रहे हो, ये दिखना जरूरी नहीं कि आप क्या पहन के उसको चीजें सिखा रहे हो और आप क्या पहन के क्या काम कर रहे हो।
नंदिनी जी, आपको क्या लगता है कि आप भी सोशल वर्क करती हैं, उससे ऊपर एक आप महिला हैं, आप खुद शादीशुदा हैं, तो आपको लगता है कि क्या पहनावे से इंसान की सोच पता चलती है या कोई उम्र होती है इस पहनावे को डिसाइड करने वाली कि आप इस एज में आ गए हैं तो आपको ये पहनना है, आप इस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं तो आपको ये पहनना जरूरी है, ये मानसिकता क्यों है?
देखिए अ, मुझे लगता है कि ये हमारी खुद की चॉइस है, हम क्या पहने, हम क्या नहीं पहने और अ, ये अ, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए महिला सुरक्षा पे अ, बात होती है, कई बार अ, इस तरह की बातें होती है कि वो अ, फलाना महिला ने ये पहन लिया था तो इसकी वजह से उसके साथ अ अ, मोलेस्टेशन हो गया, दुष्कर्म हो गया। अ, ये सारी बातें मुझे अ, बहुत ही बेकार लगती हैं। मुझे लगता है कि हम अपने अ, स्ट्रीट्स को, हम अपने अ, समाज को इतना सुदृढ़ बनाएँ, इतना सुरक्षित बनाएँ कि उसमें हर महिला जो है अ, वो खुद को सेफ फ़ील कर सके और इस तरह के जो अ, इश्यूज़ हैं अ, जो मोलेस्टेशन के जो केसेज़ होते हैं, ये सब नहीं हो। मुझे लगता है कि ये जो मेंटालिटी होती है, इसमें ज़्यादा मायने रखती है रादर देन कि किसने क्या अ अ, पहना हुआ है। देखिए एक रिपोर्ट आई थी जिसके हिसाब से कुछ अ, ऐसी महिलाएँ थी जिन्होंने इंडियन अटायर पहना हुआ था और उनको सबसे ज़्यादा अब्यूज़ का, मोलेस्टेशन का और ईव टीज़िंग का अ अ, शिकार होना पड़ा।
बिल्कुल।
तो ये देखिए सोच की बात होती है। इनफैक्ट अ, कई बार आप देखिएगा बहुत ज़्यादा जो पर्दे में महिलाएँ रहती हैं, इनफैक्ट अ अ, मैंने देखा है कुछ डॉक्यूमेंट्रीज़ में देखा है, तो वहाँ भी कुछ पुरुष जो हैं वो बाज़ नहीं आते, अ अ, ईव टीज़िंग जो है वो करते ही हैं। तो सोच को बदलने की ज़रूरत है। और जहाँ तक देखिए इस तरह के स्टेटमेंट्स का सवाल है तो एक आप ऑनरेबल पोस्ट पे हैं, आप आपके ऊपर, आपके कंधों पर अ, स्टेट की ज़िम्मेदारी है, तमाम तरह की ज़िम्मेदारियाँ और उसमें आप इस तरह के इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट्स अगर आप देंगे तो ये सोचिए कि युवाओं में, महिलाओं में क्या मैसेज जाएगा। महिलाओं में तो वो कॉन्फिडेंस सरकार सरकार के प्रति उस तरह का कॉन्फिडेंस नहीं रहेगा और साथ ही साथ युवाओं में क्या जाएगा, जो युवा हैं, जो स्पेशली जो लड़के हैं, मैं लड़कों की बात कर रही हूँ, तो उनके मन में किस प्रकार की भावना आएगी, क्या वो महिलाओं को इज्जत दे पाएंगे जब सीएम वहाँ मंच से खड़े होकर इस तरह की बात कर रहा है। तो देखिए इस तरह के जो स्टेटमेंट्स है ना, वो सिर्फ और सिर्फ महिलाओं के प्रति जो अपराध है उनको बढ़ाने में मदद करेंगे, कम नहीं करेंगे।
जी
तो मैं मेरी तो यही गुजारिश है कि देखिए जो मंच मिलते हैं, जो जहाँ से मुझे लगता है कि जन सरोकार के मुद्दे जो हैं उनको उठाना चाहिए, महिला सशक्तिकरण के मुद्दों को उठाना चाहिए, न कि पहनावे पर पहनावे पर बात करनी चाहिए।
बीजे बिल्कुल, बीजेपी तो सबसे ज्यादा। नंदिनी जी, आपने देखा भी होगा कि बीजेपी के अगर बड़े बड़े नेता हैं जो बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ की बात करते हैं, महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, पिंक बूथ बनाए जा रहे हैं, उसके बाद उनके सीएम द्वारा इस तरह की टिप्पणी करना बेहद शर्मनाक है। और मैं भी खुद भी मानती हूँ कि इस तरह की टिप्पणी करना कहीं जायज नहीं। आप सूट पहन के बैठी हैं, मैंने अगर मैंने कोट पहना हुआ है, या तो ये मानसिकता डिवाइड नहीं हो जाती, हमारी मानसिकता वही है और हम उसके खिलाफ ही हैं। हालांकि लगातार धन सिंह रावत और सत्यपाल महाराज साथ ही मदन कौशिक जी से हम संपर्क करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो इस बयान पर बोलने से कहीं ना कहीं कतरा रहे हैं। वहीं मैं कस्तूरी जी आपसे जानना चाहूंगी, बच्चियां जो होती हैं छोटी छोटी, उनके कपड़े तो डिसाइड नहीं करते ना, लेकिन फिर भी उनके साथ जो दुष्कर्म की घटनाएं आए दिन सामने आती हैं, आए दिन हम केसेस देखते हैं, जो बच्चे छोटे होते हैं, जो अभी तक पालने से भी शायद पैर नहीं निकाले होते, उनके साथ इस तरह की घटना हो जाती है, तब भी क्या हम कपड़ों को दोष देते रहेंगे?
देखिए, यहाँ पर अभी जैसे आपने छोटे बच्चों की बात की, तो अभी अगर हम दिल्ली की बात करें तो अभी हाल में ही हम सबने न्यूज़पेपर में पढ़ा था कि छः महीने की बच्चियाँ, तीन महीने की बच्चियाँ, आठ महीने की बच्चियाँ, ऐसे बच्चों के साथ जब कोई हादसा होता है तो क्या आप वाकई ये समझते हैं कि ये उस बच्ची की गलती होगी, उस नौनिहाल की ये गलती होगी कि उसने क्या पहन रखा है?
बिल्कुल
शायद वो कभी डायपर पहनता हो या कलोट बांधता हो, उसको अभी पॉटी तक की ट्रेनिंग नहीं है, और क्या वो किसी को प्रोवोक कर रहा है? तो ये सबसे पहले मानना बिल्कुल गलत है कि कपड़ों से घटना घटती है। क्या साड़ी पहनी हुई महिलाओं के साथ, सूट पहनी हुई महिलाओं के साथ घटनाएं नहीं घटती हैं?
बिल्कुल
सिर्फ वेस्टर्न्स या फिर ऐसे कोई कपड़े जो ऐसा उनको लगता है कि उनको प्रोवोक करता है, ऐसी बात नहीं है। देखिए, ये सिर्फ एक सोच है और उसी सोच को दूर करने का, उसी गंदगी को सफाई करने की आज हमारे समाज में, क्योंकि वाकई हम लोग तेजी से बढ़ रहे हैं तमाम चीजों में। अब अगर आप कोविड की बात करिए तो भारत ने सबसे पहले वैक्सीन जो है हम सबके पास जो है सामने वो लेकर के आया, एक बहुत बड़ा अचीवमेंट। लेकिन अभी सबसे बड़ी जरूरत क्या है? यहाँ की सफाई की, क्योंकि सारी चीजें वहीं से शुरू होती हैं।
बिल्कुल वो जरूरी है। और नंदिनी जी, जैसे हम लोग ने पिछली बार डिबेट करी तो हमने यही आ, आशा की थी कि हमें दोबारा महिला सशक्तिकरण को लेकर या महिलाओं के अधिकारों को लेकर हमें डिबेट दोबारा ना करनी पड़े, लेकिन जब एक पद पर विराजमान इस तरह के किसी राज्य के सीएम इस तरह की टिप्पणी करते हैं तो आपको क्या लगता है महिलाओं के अंदर से तो वो आस खत्म ही हो जाती है या मर ही जाती है कि जब एक सीएम इस तरह की टिप्पणी कर रहा है तो वो आस किससे लगाए?
बिल्कुल अ, जब एक आप गरिमामयी पोजीशन पे हैं, आप ऑनरेबल सीएम हैं और आप इस तरह की बात करेंगे तो महिलाओं में कहीं न कहीं जो कॉन्फिडेंस है वो तो अ, कम होगा ही। साथ ही साथ आप सोचिए कि लोगों में भी आप कितने सारे अ, लोगों की नज़रों से भी गिर जाएँगे। तो अ, इन सारी जो बातों का अ, ख़्याल रखना बहुत ज़रूरी है। और इनफैक्ट देखिए जैसे आप ही कह रही थी अ, आप देखिए सेंटर के लेवल पे भी त- तमाम तरह के प्रोग्राम्स, पॉलिसीज़ बनाए जा रहे हैं। इनफैक्ट कोर्ट्स भी नए-नए रूल्स रेगुलेशंस जो है वो लेके आता है। उसमें हमेशा से महिलाओं अ, के चॉइस को, महिलाओं के डिग्निटी को अ, सुनिश्चित करने की बात कही गई है, महिलाओं के अधिकारों को सुनिश्चित करने की बात अ, कही गई है। और अब तो देखिए ये एक वेव चला है विमेन एम्पावरमेंट का, तो उसमें इस तरह के जो स्टेटमेंट्स हैं वो पूरी तरह से दर्शाते हैं कि कहीं ना कहीं उनके अंदर जागरूकता की कमी है और ये सोच बदलने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
आ, बिल्कुल कस्तूरी जी, आपको क्या लगता है कि कहीं ना कहीं एक सोच को दर्शाता है कि किस तरह की आपकी सोच है कि जब आप इस तरह की प्रतिक्रिया देते हैं कि एक औरत को जब वो आ, मंदिर जा रही है तो उसे सूट पहन के जाना चाहिए, या वो जब किसी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रही है तो उसे सूट पहनना चाहिए, साड़ी पहननी चाहिए, या, या वो मदरहुड में आ गई है तो उसे सूट साड़ी के लिबास में आना चाहिए। क्या सूट साड़ी ही हमारी संस्कृति को दर्शा रहा है? जीन्स, आप अगर कोई लड़की Ripped Jeans पहन रही है, शॉर्ट्स पहन रही है, तो क्या उसके अंदर वो संस्कार नहीं है क्या, या वो अपने घर परिवार को आगे नहीं बढ़ा सकती है? ये सोच किस प्रकार की है?
देखिए यहाँ पर सबसे बड़ी बात, यहाँ पर कोई थर्ड पर्सन किसी और की बात कर रहा है। अगर मैं अपनी बात करूँ तो कोई अगर मुझे ये एडवाइस दे कि मैं क्या पहन के क्या करूँगी, तो ये मेरी नहीं, ये उसकी सोच दर्शाता है कि उसको वाकई इस चीज की जरूरत है कि वो अपनी सोच बदले। और जब आप बात करते हो एक ऐसी पोजीशन की, एक ऐसी पोस्ट की, जहाँ पर अब मैं तो ये समझती हूँ कि इस स्टेटमेंट के बाद अगर ऐसी कोई स्थिति आती है किसी महिला को वहाँ तक गुहार लगानी हो, तो वो सबसे पहले ये सोचेगी कि वो घटना जब मेरे साथ घटी थी तो मैंने क्या पहन के रखा था, अगर मैंने कुछ ऐसा पहना था तो शायद मुझे जस्टिस ही ना मिले। यही चीज कह के बात खारिज कर दी जाए कि आपने ऐसे कपड़े पहने थे तो ये हादसा तो आपके साथ होना ही था। मतलब आप सोचिए, ये चीज बिल्कुल सोच पर जो है काम करने की बहुत जरूरत है।
बिल्कुल बिल्कुल बहुत ज़रूरत है नंदिनी जी, लेकिन हम बात कर लेते चलिए ठीक है कि आ, मर्दों को और पुरुषों की जो सोच है वो कहीं ना कहीं इसमें आ जाती है कि उन लोगों को महिलाओं के प्रति आ, ये जो उनकी सोच को दर्शाता है। लेकिन जब शीला दीक्षित जैसी बड़ी नेता भी ये बोलती हैं कि अगर, जैसे मैं आपको बता दूं कि एक पत्रकार का जब उसकी हत्या हो गई थी तो उन्होंने कहा था इतनी रात को निकलने की क्या जरूरत है। तो रात को अगर लड़की निकल रही है और उसकी हत्या हो जाती है तो एक महिला ही जब उसके लिए खड़ी होकर ये बोलती है कि इतनी रात को निकलने की क्या जरूरत थी, तो पुरुषों से तो हम उम्मीद कुछ करते ही नहीं है, लेकिन महिलाएं भी जब इस तरह से बोलती हैं तो हम क्या उम्मीद लगाएं हमारे देश से।
देखिए, जैसे उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया कि रात को बाहर निकलने की क्या ज़रूरत थी, ठीक है, मैं मानती हूँ कि हमारा जो समाज है इतना ज़्यादा अभी मैच्योर नहीं हुआ है, लेकिन एक जब सीएम इस तरह की बात करती है, फॉर्मर सीएम अब तो अ, अ, वो नहीं रही, तो ये पूरी तरह से it is like shrugging off the responsibility.
बिल्कुल।
आप अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन कहीं ना कहीं आप नहीं कर पा रहे हैं, तभी आप इस तरह के स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। देखिए, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप जो स्ट्रीट्स हैं उनको पूरी तरह से सेफ बनाएं, जो मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट हैं उनको आप, बसेस को आप सेफ बनाएं। तो ये पूरी तरह से आपकी जिम्मेदारी है कि रात को अगर किसी लड़की को ज़रूरत अगर पड़ गई, अगर मान लीजिए उसके पिता की ही तबीयत खराब हो गई, उसको गाड़ी लेकर जाना है और हॉस्पिटल जाना है, तो कम से कम वो सेफ फील कर सके।
बिल्कुल।
और जहाँ तक देखिए मानसिकता की बात हो रही है, संस्कारों की बात हो रही है, मुझे ये समझ में नहीं आता कि सारी जिम्मेदारी क्यों महिलाओं के ही ऊपर है।
बिल्कुल।
कहीं ना कहीं पुरुषों को भी तो इस जिम्मेदारी में हाथ हाथ बटाना होगा। अब वो संस्कार जो है बच्चों में महिला ही डालेगी, बच्चे अगर अच्छे हो गए तो ठीक है, महिला की जय जयकार, अगर बच्चे गलत हो जाते हैं तो महिलाओं को सब लोग बोलते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल नंदिनी। एक आखिरी प्रश्न मेरा आप दोनों से यही है कि आप लोग सोशल वर्कर के तौर पर वर्क करते हो तो आप लोग को बहुत ऐसी सिचुएशन से गुजरना पड़ता होगा जहां पुरुष प्रधान, मतलब पुरुषों की जो चलती होगी, तो आपको ऐसी मेंटालिटी वाले लोग कितने मिलते हैं और कैसे आप लोग डील करती हैं? नंदिनी जी पहले आपसे।
देखिए, हर जगह, हर क्षेत्र में ये जो एक मिसोजिनी है, जो पेट्रियार्कल माइंडसेट है, वो बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट है, प्रिडोमिनेंट है। आप कभी भी देखिए, जैसे मैं डिबेट्स में जाती हूँ तो वहाँ पे हमेशा जो वेल आर्टिकुलेट महिला होती है, जो अपनी बात को सशक्त रूप से रखना चाहती है या बाहर भी अगर जाती है तो उसको सबसे ज़्यादा क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ता है। लेकिन अगर वो महिला वहीं पे दब जाए और वहीं रुक जाए तो मुझे लगता है कि शायद विमेन एम्पावरमेंट कभी हो ही ना। तो आ, मेरे ख्याल से आ, ये तमाम जितने भी जो हैंडीकैप्स हैं उनमें आगे कहीं ना कहीं बढ़ते रहने की ज़रूरत है और पूरी मजबूती से बढ़ते रहने की ज़रूरत है। और साथ ही साथ इस तरह के जो जब स्टेटमेंट्स आते हैं, जो मिसोजिनिस्ट स्टेटमेंट्स आते हैं, पेट्रियार्कल स्टेटमेंट्स आते हैं, उनको पूरी तरह से चैलेंज करने की ज़रूरत है, क्योंकि अब देश बदल रहा है, लोगों की सोच, कहीं महिलाओं की सोच जो है वो बदल रही, महिलाएं जो हैं वो एजुकेटेड हो रही हैं, आगे आ रही हैं, सशक्त हो रही हैं।
बिल्कुल।
तो इस तरह के स्टेटमेंट्स मुझे नहीं लगता कि कोई भी महिला जो है वो झेलेगी।
ठीक है, ठीक है। कस्तूरी जी आपका क्या कहना है?
नहीं, आपने बिल्कुल सही बात कही यहाँ पे प्रियदर्शनी जी, लेकिन एक बात अगर हम बात करें, अगर हम ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें, जैसा कि मैं लगभग हर रोज़ उन लोगों से रूबरू होती हूँ, तो अभी भी औरतों को बाहर निकालने के लिए यकीन मानिए अथक प्रयास करना पड़ता है, बहुत एफर्ट्स करने पड़ते हैं।
जी बिल्कुल, मैं आपके मैं आपके व्यू पॉइंट से अग्री करती हूँ क्योंकि खुद मेरी शादी जो है वो गांव में हुई है, लेकिन मैंने खुद अपने लेवल पे अभी अ, हमारे यहाँ शौचालय जो है कुछ साल पहले ही आया है अ, मेरे गांव में, मेरे ससुराल में। तो कहीं ना कहीं वो जो शुरुआत है, जब मैं अपने गांव गई तो वहाँ पर अब हम लोग घूंघट भी नहीं करते, हमारे जो जो घर की जो बहुएं हैं पूरी तरह से घू, वो घूंघट नहीं करती है।
बिल्कुल
तो कहीं ना कहीं देखिए चेंजेस जो है वो आ रहे हैं,
जी,
बिल्कुल।
अपने लेवल पे चेंजेस जो है वो लाने की ज़रूरत है। जैसे अ, अभी बहुत सारी योजनाएं जो हैं वो चली हुई हैं जिसमें महिलाओं को ऐसा कहा जाता है, आंगनवाड़ी की जो योजनाएं हैं चली हुई हैं, कहते हैं कि महिलाएं जो हैं वहाँ बाहर जाके खाना खाएं जहाँ पे खाना बनता है, लेकिन कुछ ऐसी कुरीतियां हैं जिसकी वजह से महिलाएं जो है नहीं जाती हैं, लड़कियां जाती हैं।
बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि सामाजिक कार्यकर्ता को, मुझे, आपको और हमारे जैसे अन्य लोगों को भी अपने अपने लेवल पे चेंजेस लाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
जी जी बिल्कुल ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ आज इस चर्चा में शामिल होने के लिए। कस्तूरी जी और नंदिनी जी, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो इसी के साथ मैं इस चर्चा का अंत करती हूं और मैं एक बार फिर यही कहना चाहूंगी कि हमें अपने जो देश की कुरीतियां जो चली आ रही हैं सदियों से, उसको अगर मिटाना है तो हमें खुद आवाज उठानी होगी और ऐसे पुरुषों की आवाज दबानी होगी जो ये कहते हैं कि Ripped Jeans पहनने से आपकी संस्कृति और आपकी सोच क्या है ये दर्शाता है। तो ऐसे लोगों का मुंह बंद कर, नहीं कर सकते, लेकिन हम अपने आप को बदल लें ये भी हम नहीं करेंगे। हम इसी सोच के साथ आगे बढ़ेंगे और ऐसे लोगों को मुंह तोड़ जवाब देंगे कि लड़कियां Ripped Jeans के साथ भी वो कर सकती हैं जो आजकल कोई नहीं कर रहा है। फिलहाल के लिए बस इतना ही। मैं फिर हाजिर हूं देश और दुनिया की तमाम खास खबरों के साथ। आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए Prime Tv.